नमस्कार प्रिय वृश्चिक राशि वाले, मैं हूं astrologer dr. ravi gupta और स्वागत करता हूं आज के मेरे बहुत ही खास कार्यक्रम में। और आज मैं आपको बताऊंगा कि प्रिय वृश्चिक राशि वाले कैसा रहेगा आपके जीवन में 1 फरवरी से लेकर के 29 फरवरी का संपूर्ण हाल, यानी पूरे महीने का हाल। यानी मैं आपके समक्ष प्रस्तुत हुआ हूं monthly horoscope फरवरी महीने का लेकर के। इस महीने वृश्चिक राशि वाले ग्रहों की स्थितियां हैं इस प्रकार से कि मैं आपको बोल सकता हूं कि मिलेगा सभी लोगों का साथ और होगा जीवन में रास्ता तय, मतलब जीवन के महत्वपूर्ण रास्ते खुलेंगे। ये जो राशिफल है चंद्र राशि पर आधारित है। आपको अपना चंद्र राशि पता है तो बहुत अच्छी बात है। अगर आपको अपना चंद्र राशि नहीं पता है तो आप इस वीडियो को लग्न या नाम के अनुसार भी देख सकते हैं। तो चलिए वृश्चिक राशि वाले सबसे पहले जानते हैं फरवरी महीने में आपके कर्म क्षेत्र की स्थिति कैसे होने वाली है। वृश्चिक राशि वाले, आपके कर्म क्षेत्र के स्वामी जो हैं वो सूर्य हैं और सूर्य जो है ये 13 फरवरी तक आपके कुंडली के तृतीय भाव पे बैठे हुए हैं। हालांकि तृतीय भाव पे सूर्य कारक होते हैं और 5 फरवरी से सूर्य और बुध, सूर्य और मंगल की युति होगी। मंगल और सूर्य के मित्रवत संबंध है। सूर्य के बल को मंगल बढ़ाएगा और 1 फरवरी से 13 फरवरी तक बुधादित्य योग भी रहेगा। मतलब 13 फरवरी तक नई नौकरी व्यवसाय के योगों में कुछ हद तक सफलता के रास्ते खुलने चालू हो जाएंगे, क्योंकि मंगल की दृष्टि भी पड़नी चालू हो जाएंगी। 13 फरवरी तक कुछ लोगों का सहयोग जो नौकरी व्यवसाय में नहीं मिलता था, वो सरकार का पक्ष हो या पारिवारिक पक्ष हो या कुछ हद तक सीनियर अधिकारी का पक्ष हो, वह मिलता हुआ दिखेगा। लेकिन 13 फरवरी को कर्म क्षेत्र के मालिक स्वामी सूर्य स्वयं देखेंगे, क्योंकि कुंभ, कुंभ राशि में आ जाएंगे 13 फरवरी से। तो 13 फरवरी के बाद मंगल का कर्म क्षेत्र पे दृष्टि, सूर्य का कर्म क्षेत्र पे दृष्टि और 20 फरवरी से बुध का कर्म क्षेत्र पे दृष्टि इतिहास बदल देगा। इसलिए तो मैं भी बोल रहा हूं कि इस महीने मिलेगा लोगों का साथ। यानी 13 फरवरी के बाद नई नौकरी व्यवसाय के योगों में विशेष वृद्धि दिखता हुआ नजर आएगा। 13 फरवरी के बाद आपके जीवन में पिता से, सीनियर से तालमेल अच्छा होगा। इसके अलावा जो है, क्योंकि मंगल का पूर्ण सपोर्ट मिलने वाला है, जो लग्नेश भी हैं और आपके जीवन में जो है मंगल षष्ठम भाव के व्याधिपति हैं। यानी 13 फरवरी के बाद आपके नौकरी व्यवसाय में किसी प्रकार का कोई केस है, मुकदमा है, या फिर, ए, पदोन्नति प्रमोशन में दिक्कत हो रहा है, या मनचाहा स्थानांतरण नहीं हो रहा है, या विदेशों से एक्सपोर्ट इंपोर्ट या व्यापार में दिक्कतें हो रही हैं, तो 13 फरवरी के बाद सॉल्व होता हुआ नजर आएगा। हाँ, जो जॉब या इंटरव्यू के लिए परेशान है उनका क्या स्थिति होने वाला है, मैं बहुत ही क्लियर और स्पष्ट तौर पे आपको यह बताना चाहता हूं कि आपके जीवन में इस प्रकार की समस्याएं का, इस प्रकार की समस्याएं 5 फरवरी से सॉल्व होना चालू हो जाएंगी। हाँ, <coughs> लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट वाले का हाल कैसा है, यह बहुत ही महत्वपूर्ण है। मैं आपको बताना चाहता हूं कि धनु राशि पे बुध का विराजमान होना द्वितीय भाव पे आपके जीवन में लॉटरी सट्टा में कुछ लाभ नहीं दे रहा था। अब यहां पे आपके जीवन में 1 फरवरी से बुध द्वितीय भाव को छोड़ के मकर में आएंगे, लेकिन तेरह लेकिन 12 फरवरी को शुक्र द्वितीय भाव को छोड़ के तृतीय भाव में आएंगे। तब बृहस्पति का द्वितीय भाव पे पूर्ण दृष्टि एक्टिव होगा। 12 फरवरी के बाद लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट का बहुत बढ़िया लाभ है। 12 फरवरी के बाद फिर जो है आपके जीवन में किसी प्रकार का पार्टनरशिपिंग करना चाहते हैं या किसी प्रकार का भी साथ मिलकर काम करना चाहते हैं तो वो होना तय है। विदेश यात्रा का हाल कैसा रहेगा, चलिए इसके बारे में चर्चा करते हैं। फरवरी महीने में वृश्चिक राशि वाले विदेश यात्रा कारक आपकी कुंडली में कौन है? तो विदेश यात्रा कारक आपकी कुंडली में जो है वो बुध है। और अगर मैं बुध की बात करूं तो बुध आपकी कुंडली के जो है 1 फरवरी से 20 फरवरी तक मकर में और फिर कुंभ राशि में रहेंगे। <coughs> यानी आपके जीवन में 1 फरवरी से 20 फरवरी तक 100% विदेश यात्रा का योग प्रबल तौर पर दिखेगा, लेकिन इसमें जबरदस्त सफलता आपके जीवन में मिलेगा 12 फरवरी से, जब द्वादश भाव का शुक्र मित्र की राशि मकर में 12 फरवरी को प्रवेश करेंगे। यानी 12 फरवरी को 12 फरवरी के बाद विदेश यात्रा के संयोग में वृद्धि है। जिनको अपने नौकरी व्यवसाय में बदलाव करके भी विदेश जाना है उनके लिए भी ठीक है। और 12 फरवरी के बाद एक्सपोर्ट इंपोर्ट से रिलेटेड या मोटे इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड जो भी समस्याएं हैं विदेशों से रिलेटेड, वह लाभ होता हुआ नजर आएगा। कैसा रहेगा आपके जीवन में इनकम का हाल, क्योंकि बिना पैसे का इस धरती पे कुछ नहीं होने वाला। वृश्चिक राशि वाले, आपकी कुंडली में आय कारक कौन है? आय कारक जो है आपकी कुंडली में वो बुध है। बुध की बात अगर मैं करूं तो बुध 1 फरवरी से 20 फरवरी तक मकर राशि में तो हैं, लेकिन 13 फरवरी तक शुक्र का धन भाव में बैठना थोड़ा सा शुभ नहीं रहेगा। मैं आपको बताना चाहता हूं इस महीने धन की जहां तक बात मैं करूं तो रेगुलर इनकम ऑफ सोर्सेस की बात करूं तो आपके जीवन में 1 फरवरी से चालू हो जाएगा। मतलब जहां भी आपके पैसे फंसे हुए हैं वो 1 फरवरी से निकलना चालू हो जाएंगे और इनकम का संजोग भी बेहतर होगा। 1 फरवरी से 20 फरवरी तक, या पूरे कह सकता हूं कि पूरे महीने सरकार पक्ष से रिलेटेड धन के योग बनेंगे, विदेशों से धन के योग बनेंगे, बड़े भाई बहनों से धन के योग बनेंगे, रिश्तेदारों से धन के योग बनेंगे। 20 फरवरी के बाद प्रॉपर्टी या संपत्ति बिक करके भी धन के योग बनेंगे जो आप बहुत दिनों से चाह रहे हैं। लेकिन अचानक अचानक जहां आपके पैसे फंसे हुए हैं, इसमें शुरुआत बेहतर 12 फरवरी से होगा, जब धनु राशि को शुक्र छोड़ेगा, क्योंकि द्वादश भाव का मालिक धनु राशि में बैठा है द्वितीय भाव में, तो जो भी आएगा वो खर्च करा देगा। तो 12 फरवरी के बाद धन भाव को डायरेक्ट धन भाव के कारक स्वामी ग्रह बृहस्पति देखेंगे। तो 12 फरवरी के बाद आपके जहां जहां अचानक पैसे फंसे हुए हैं वह निकलेगा। वो लोन से रिलेटेड हो वह पारिवारिक से रिलेटेड हो या मनी सेविंग की ओर भी, मतलब पैसे जो बचत नहीं होते थे ना, वो 12 फरवरी से होना 100% तय है। कैसा रहेगा आपके जीवन में भूमि, मकान, वाहन, संपत्ति का हाल, चलिए इसके बारे में चर्चा करते हैं। प्रिय वृश्चिक राशि वाले, भूमि, मकान, वाहन, संपत्ति कारक स्थान में शनि तो विराजमान है। अब यहां पे 13 फरवरी को सूर्य विराजमान हो जाएंगे चतुर्थ भाव पे, तो 13 फरवरी तक भूमि, मकान, वाहन, संपत्ति से रिलेटेड कुछ लाभ मिलेगा। 13 फरवरी तक आपके माता से भी कुछ संजोग या सहयोग बेहतर मिलेंगे, लेकिन 13 फरवरी से 20 फरवरी में प्रॉपर्टी से रिलेटेड थोड़ा विवाद, दिक्कतें, अस्थिरता या परेशानी डेवलप हो सकता है। और इसी समय पिता से भी तालमेल खराब होगा, क्योंकि सूर्य और शनि का युति हो जाएगा। लेकिन पुनः 20 फरवरी को कुंभ राशि में जब आ जाएंगे सूर्य, तो सूर्य माफ करेंगे बुध, तो बुध सूर्य के भी मित्र हैं और शनि के भी मित्र हैं, यानी सूर्य और बुध के योग से बुधादित्य योग जो बनेगा, तो शनि जो सूर्य को नकारात्मकता की ओर लेकर के जाएगा, इसके बल में कुछ कमी आएगी। यानी आपके जीवन में बस ये कुछ दिन 13 से 20, मतलब 7 दिन के आसपास सिर्फ बचना है। इसके बाद पुनः भूमि, मकान, वाहन, संपत्ति के योग में किसी प्रकार की भी कोई दिक्कत है वो सॉल्व होता हुआ दिखेगा। वृश्चिक राशि वाले वैवाहिक जीवन कैसा है, लव लाइफ कैसा है, चलिए इसके बारे में चर्चा करते हैं। वृश्चिक राशि वाले, आपके विवाह कारक कौन है? आपके विवाह कारक शुक्र हैं। 12 फरवरी तक ये धन भाव में बैठे हुए हैं, फिर ये आ जाएंगे तृतीय घर में मकर राशि में। वृश्चिक राशि वाले, इस महीने अगर आपके विवाह में किसी प्रकार की दिक्कतें हैं, सॉल्व होते हुए दिखेंगे। लव लाइफ में किसी प्रकार की समस्या है, वह भी सॉल्व होते हुए दिखेगा, पूरे महीने दिखेगा। ऐसा बात नहीं है कि सिर्फ शुरुआत है, पूरे महीने, क्योंकि धन विवाह कारक शुक्र धन भाव में 12 फरवरी तक, तो 12 फरवरी तक आपसी मतभेद, लिटिगेशन, विवाद, जितने भी प्रकार की समस्या है वह भी सॉल्व होता हुआ दिखेगा। 12 फरवरी के बाद आपके जीवन में जब शुक्र तृतीय भाव पे जाएंगे तो लव लाइफ में सुधार हो जाएगा, प्रेम से विवाह के योगों में वृद्धि हो जाएगा। जिनको द्वितीय विवाह करना उनके लिए भी समय बहुत ही बेहतर साबित होता हुआ दिखेगा। और साथ में किसी कारण से जीवन साथी एक दूसरे से दूरी बनी हुई है, या तो विदेश में रह रहे हैं या किसी प्रकार का पारिवारिक विवाद है, तो यह सभी प्रकार की समस्याएं 12 फरवरी के बाद भी सॉल्व होता हुआ नजर आएगा। कैसा रहेगा आपके जीवन में लव मैरिज का योग? देखिए, आपकी कुंडली में मैं सीधी बात करता हूं, 12 फरवरी से जब द्वितीय भाव को बृहस्पति अपनी स्वयं की राशि धनु को पूर्ण दृष्टि से देखेगा, किसी प्रकार की कोई बाधा नहीं होगी, तो आपके जीवन में 12 फरवरी के बाद लव लाइफ में सुधार होगा। लव लाइफ में अस्थिरता या मतभेदता थी उसमें सुधार होगा, यह देखने को मिलेगा। कैसा रहेगा आपके जीवन में संतान और शिक्षा का हाल, इसके बारे में चर्चा करते हैं। वृश्चिक राशि वाले, देखिए 12 फरवरी के बाद जब पंचम भाव के अधिपति बृहस्पति अपनी स्वयं की राशि को देखेगा तो धनु राशि को भी बल प्रदान करेगा। समस्या यहां पे ये कि ये हो रहा है कि पंचम भाव पे राहु का विराजमान होने से आपके शिक्षा में भी दिक्कतें हो रही हैं। जो संतान कंसीव करके रखे हैं उनका भी हेल्थ ठीक नहीं है, संतान कंसीव करने में भी दिक्कत हो रहा है। और इसके अलावा किसी प्रकार का भी कोई इंटरव्यू हो या, या एग्जामिनेशन है उसमें कुछ बेहतर कॉन्सेंट्रेट नहीं हो पा रहा है जीवन में। देखिए, एक बात तो है, 12 फरवरी के बाद कुछ हद तक तो संजोग बेहतर दिखेगा, लेकिन इस महीने जो प्रथम संतान कंसीव करना चाहते हैं, आप अपने बच्चों से रिश्तों को अच्छा रखिए, शिक्षा में फुल फोकस करने का कोशिश करिए, क्योंकि फरवरी महीने में दिक्कतें हैं। हालांकि जिनका द्वितीय संतान की प्लानिंग कर रहे हैं या द्वितीय संतान के फ्यूचर को लेकर जो आप परेशान हैं, उनके लिए कोई दिक्कत नहीं है, बल्कि 12 फरवरी तक द्वितीय संतान से रिलेटेड समस्याएं भी दूर होते हुए नजर आएंगी। लेकिन इस महीने शिक्षा को लेकर के, इस महीने संतान पक्ष को लेकर के बहुत अच्छा तो नहीं है। उपाय बता दूंगा। इसके अलावा अगर मैं बात करूं कैसा रहेगा आपके जीवन में स्वास्थ्य का हाल, सीधी बात मैं करना चाहता हूं, आपके जीवन में 5 फरवरी से गले से रिलेटेड, पेट से रिलेटेड, सरदर्द से रिलेटेड और पैरों से रिलेटेड स्वास्थ्य में सुधार होगा। लोन या कर्ज या शत्रु आपको परेशान कर रहे थे, 5 फरवरी से वह भी सॉल्व होता हुआ दिखेगा। जहां तक प्रॉपर्टी विवाद, संपत्ति विवाद या केस मुकदमा के बारे में बात करूं या ससुराल पक्ष से रिलेटेड बात करूं, तो आपके जीवन में पूरे महीने बल्ले बल्ले है, बल्कि 20 फरवरी के बाद फाइनली इस मैटर पे आपको सीधा सीधा सफलता मिल जाएगा। उपाय के तौर पे क्या करें, देखिए पीला चंदन का तिलक लगाइएगा, क्योंकि इस महीने शिक्षा और संतान पक्ष को लेकर दिक्कतें हैं, मतभेद है या दिक्कतें हैं। दूसरी महत्वपूर्ण बात, इस महीने आप हाथ में जो है लाल धागा भी अवश्य बांध करके रखिएगा और 12 फरवरी तक प्रत्येक दिन माता लक्ष्मी को या तो आप नारियल चढ़ाइए या नारियल पानी उनको भोग के स्वरूप में चढ़ाइए या नारियल पानी से या गन्ने के जूस से जो है उनको स्नान कराइए। देखिए पूरा महीना बहुत ही बेहतर जाएगा। तो प्रिय वृश्चिक राशि वाले, कैसा रहेगा आपके जीवन में पूरे महीने का हाल, संपूर्ण तौर पे मैंने बताया है। उम्मीद करता हूं कि बताई गई जानकारी से संतुष्ट होंगे। चैनल पर नए हैं तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। मैं हूं astrologer dr. ravi gupta और मिलता हूं अगली वीडियो में और महत्वपूर्ण और ज्ञानवर्धक जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, अच्छे से रहिए, धन्यवाद।